गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम राम नरेश त्रिपाठी जी द्वारा रचित पथिक नामक कविता पढ़ेंगे। आइए कविता पढ़ने से पहले राम नरेश त्रिपाठी जी के बारे में जान लेते हैं। इनका जन्म 1881 कोइरीपुर जिला जौनपुर, उत्तर प्रदेश में हुआ था। मिलन, पथिक, स्वप्न जो कि इनका खंड काव्य है, मानसी जो कि इनकी फुटकर कविता संग्रह है, इत्यादि इनकी रचनाएं हैं। इनकी मृत्यु सन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हुई थी। राम नरेश त्रिपाठी जी छायावाद पूर्व की खड़ी बोली के महत्वपूर्ण कवि माने जाते हैं। आरंभिक शिक्षा पूरी करने के बाद स्वाध्याय से हिंदी, अंग्रेजी, बांग्ला और उर्दू का ज्ञान इन्होंने प्राप्त किया। उन्होंने उस समय के कवियों के प्रिय विषय समाज सुधार के स्थान पर रोमांटिक प्रेम को कविता का विषय बनाया। उनकी कविताओं में देश प्रेम और वैयक्तिक प्रेम दोनों ही मौजूद हैं, लेकिन देश प्रेम को ही विशेष स्थान दिया गया है। कविता कौमुदी जो कि आठ भाग में है, उन्होंने हिंदी, उर्दू, बांग्ला और संस्कृत की लोकप्रिय कविताओं का संकलन किया है। इसी के एक खंड में ग्राम गीत संकलित है, जिसे इन्होंने गांव-गांव घूमकर एकत्र किया था। लोक साहित्य के संरक्षण की दृष्टि से हिंदी में यह उनका पहला मौलिक कार्य था। हिंदी में वे बाल साहित्य के जनक माने जाते हैं। उन्होंने कई वर्ष तक बानर नामक बाल पत्रिका का संपादन किया, जिसमें मौलिक एवं शिक्षाप्रद कहानियाँ, प्रेरक प्रसंग आदि प्रकाशित होते थे। कविता के अलावा उन्होंने नाटक, उपन्यास, आलोचना, संस्मरण आदि अन्य विधाओं में भी रचनाएं की हैं। तो आइए अब इनकी पथिक नामक कविता पढ़ते हैं। प्रतिक्षण नूतन वेश बनाकर रंग बिरंग निराला, रवि के सम्मुख थिरक रही है नभ में वारिद माला। नीचे नील समुद्र मनोहर, ऊपर नील गगन है, घन पर बैठ बीच में विचरूं, यही चाहता मन है। प्रतिक्षण माने हर समय, नूतन यानी नया, वेश यानी वस्त्र पहनना, रंग बिरंग यानी रंगीन, निराला यानी अनोखा, रवि सूर्य, सम्मुख मतलब सामने, थिरक मतलब नाच, नभ यानी आकाश, वारिद माला यानी बादलों का समूह, मनोहर सुंदर, गगन आकाश, घन माने बादल, बिचरू का मतलब होता है घूमो यानी विचरण करो। अब यहाँ देखिए इस कविता में पथिक सागर किनारे खड़ा है, सामने सूर्योदय हो रहा है और वह उसकी शोभा पर मुग्ध है।
इस सौंदर्य को देखकर उसके मन में जो भाव आता है उसे इस कविता में प्रकट किया गया है। प्रतिक्षण नूतन वेश बनाकर रंग बिरंग निराला, यानी मेरे सामने, पथिक कहता है मेरे सामने सूर्य और बादलों का समूह है। इनके सौंदर्य को देखकर ऐसा लगता है मानो बादलों की मंडली नित और नए रंग रूप बनाकर सूर्य के सामने नाच रही हो। रवि के सम्मुख थिरक रही है नभ में वारिद माला, यानी कि बादलों की मंडली रोज नए रंग रूप बनाकर सूर्य के सामने नाच रही हो। नीचे नील समुद्र मनोहर, ऊपर नील गगन है। नीचे मनोरम नीला समुद्र है और ऊपर नीले रंग का आकाश है। घन पर बैठ बीच में बिचरूं यही चाहता मन है। ऐसे में कवि कहता है कि मेरा मन चाहता है कि मैं बादलों के बीच बैठकर आनंद विहार करूं, यानी इनके बीच में घूम कर आऊं, इनके रहस्य को जान कर आऊं। तो यहाँ पर, पर प्रकृति का सौंदर्य चरम सीमा पर है और यहाँ पर जो कल्पना की गई है वह बड़ी ही आनंददायिनी है। आगे देखिए, रत्नाकर गर्जन करता है, मलया नील बहता है, हरदम यह हौसला हृदय में प्रिय भरा रहता है। इस विशाल विस्तृत महिमामय रत्नाकर के घर के कोने कोने में लहरों पर बैठ फिरूं जी भर के। रत्नाकर यानी समुद्र, मलया नील मतलब मलय पर्वत से उठने वाली सुगंधित हवा, हौसला यानी उत्साह, विस्तृत यानी फैली हुई, महिमामय मतलब महान। अब यहाँ देखिए कवि क्या कह रहा है कि वह जो है समुद्र के किनारे तो खड़ा ही है, समुद्र की गर्जना और वहाँ की सुगंधित हवाओं को लक्ष्य करके वह अपने प्रिय से को संबोधित करता है और प्रिय से कहता है कि मेरे सामने खड़ा समुद्र गर्जन तर्जन कर रहा है, साथ ही मलय गिर से निकलने वाली सुगंधित हवाएं बह रही हैं। ये लाइन लिखी है ना, रत्नागर गर्जन करता है, मलया नील बहता है। तो यही मतलब हुआ कि मेरे सामने समुद्र गर्जना कर रहा है और साथ ही मलय गिरी से उठने वाली सुगंधित हवाएं बह रही हैं। हरदम यह हौसला हृदय में प्रिय भरा रहता है। हे प्रिय, इन्हें देखकर मेरे मन में यह उत्साह सदा भरा रहता है कि इस विशाल विस्तृत महिमामय रत्नाकर के घर के कोने कोने में लहरों पर बैठ फिरूं जी भर के, यानी कि मैं इस विशाल विस्तृत और महान सागर रूपी घर के कोने कोने में जाऊं, अर्थात सागर के हर एक कोने को मैं देखकर आऊं, लहरों पर बैठूं, इसकी लहरों पर बैठकर मैं उस पर जी भर के विहार करना चाहता हूँ, यानी जी भर के घूमना चाहता हूँ। या ये कह सकते हैं आप कि मैं सागर के हर लहरों पर बैठकर सागर के हर कोने कोने में जाना चाहता हूँ, वहाँ की सुंदरता को देखना चाहता हूँ।
आगे देखिए, निकल रहा है जल निधि तल पर दिनकर बिंब अधूरा, कमला के कंचन मंदिर का मानो कांत कंगूरा। लाने को निज पुण्य भूमि पर लक्ष्मी की असवारी, रत्नाकर ने निर्मित कर दी स्वर्ण सड़क अति प्यारी। अब यहाँ पर देखिए, जल निधि यानी सागर, जल का खजाना अर्थात सागर, दिनकर बिंब यानी सूर्य की परछाई या सूर्य की प्रतिछाया, कमला यानी लक्ष्मी जी की बात की गई है, कंचन मंदिर यानी सोने का महल, कांत माने होता है सुंदर, कंगूरा होता है महल का ऊपरी भाग, असवारी यानी सवारी। अब यहाँ पर देखिए, जो कवि है वह कह रहा है कि समुद्र की लहरों में सूर्योदय का जो प्रतिबिंब है उसे देखकर उसके मन में जो कल्पनाएं उठती हैं उसे प्रकट करते हुए वह किस तरह से अपनी भावनाएं व्यक्त कर रहा है। देखिए, पथिक कहता है कि निकल रहा है जल निधि तल पर बिंब अधूरा। देखो सामने समुद्र की सतह पर सूर्य की अधूरी छवि उभर रही है, अर्थात आधा सूर्य समुद्र के तल पर और आधा सूर्य के अंदर अर्थात उसकी ओट में दिखाई दे रहा है। उसके सौंदर्य को देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि कमला के कंचन मंदिर का मानो कांत कंगूरा, मानो लक्ष्मी जी का जो स्वर्ण मंदिर है यानी सोने से बना मंदिर है उसका चमकता हुआ कंगूरा हो। कंगूरा मैंने आपको बताया कि महल का ऊपरी भाग हो, यानी वो जो समुद्र तल पर आधा सूर्य ऊपर की ओर दिखाई दे रहा है उसकी चमक लक्ष्मी जी के सोने के महल के कंगूरे यानी महल के ऊपरी भाग के समान बताई गई है। अर्थात लक्ष्मी जी का सुनहरा मंदिर प्रतीत हो रहा है और सूर्य उसका उज्जवल कंगूरा है। लाने को निज पुण्य भूमि पर लक्ष्मी की असवारी, ऐसा लगता है मानो लक्ष्मी जी की पुण्य लक्ष्मी जी की सवारी को इस धरती पर, उस पुण्य धरती पर उतारने के लिए रत्नाकर ने निर्मित कर दी स्वर्ण सड़क अति प्यारी। स्वयं समुद्र देव ने सुंदर सोने से बना यानी सोने के रंग का या कहें जिस सुनहरे रंग की एक सड़क तैयार कर दी हो, एक मार्ग तैयार कर दिया हो, और उस मार्ग पर कौन आएगा? स्वयं लक्ष्मी जी की सवारी धरती पर उतर कर आएगी। आगे देखिए, निर्भय दृढ़ गंभीर भाव से गरज रहा है सागर, लहरों पर गहर लहरों का आना सुंदर अति सुंदर है। कहो यहाँ से बढ़कर सुख क्या पा सकता है प्राणी, अनुभव करो हृदय से हे अनुराग भरी कल्याणी। निर्भय यानी निडर, गंभीर यानी गहरा, अनुराग यानी प्रेम, कल्याणी यानी कल्याणकारी यानी मंगलकारी कह सकते हैं। आगे देखिए, अब चूँकि जो कवि है वह समुद्र की इस सुंदरता पर तो मोहित है ही, तो वह अपनी प्रिया से प्रकृति के सुख का वर्णन करते हुए कहता है, देखो समुद्र निडर होकर दृढ़तापूर्वक बड़े गंभीर भाव से गरज रहा है। निर्भय दृढ़ गंभीर भाव से गरज रहा है सागर, यानी समुद्र निडर होकर दृढ़ता के साथ गंभीर भाव से गर्जन कर रहा है, यानी गरज रहा है। अर्थात उसकी जो लहरें हैं वो बहुत गहराई से निकल रही हैं। अब समुद्र आवाज़ तो करता नहीं, ऊंची ऊंची लहरों के माध्यम से वह अपनी गर्जना को जो है आ, मतलब प्रकट कर रहा है और उसकी जो लहरें हैं, उसे ऊपर उठने वाली लहरें, उन्हें देखकर बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा है। लहरों पर लहरों का आना अति सुंदर, यानी कि जो समुद्र पर समुद्र में एक लहर पर दूसरी लहर चली आ रही है, यह दृश्य बड़ा ही सुंदर प्रतीत हो रहा है। आगे है, कहो यहाँ से बढ़कर सुख क्या पा सकता है प्राणी। पथिक अपनी प्रिया को संबोधित करते हुए कहता है कि हे मंग, प्रेममयी मंगलमयी प्रिया, तुम इस सौंदर्य को अपने हृदय से अनुभव करो और बताओ क्या कि इस संसार में इस सौंदर्य से, यानी इस समय जो सुंदरता है उससे बढ़कर भी कोई सुख है? अर्थात नहीं है। गंभीर हृदय करो से हे अनुराग भरी कल्याणी, अर्थात इस प्राकृतिक सौंदर्य का कोई मुकाबला नहीं है। यानी तुम भी इसे अपने हृदय से, इसको पूरे मन के साथ महसूस करो और देखो कि इस सुंदरता का कहीं, इस सुंदरता की कहीं और तुलना नहीं की जा सकती या ऐसी सुंदरता कहीं और दिखाई नहीं देती। अब आगे बढ़ते हैं। जब गंभीरतम में, जब गंभीरतम अर्धनिशा में जग को ढक लेता है, अंतरिक्ष की छत पर तारों को छिटका देता है, सस्मित वंदन जगत का स्वामी मृदु गति से आता है, तट पर खड़ा गगन गंगा के मधुर गीत गाता है। गंभीर यानी गहरा, तम माने अंधेरा, अर्ध निशा यानी आधी रात, जग यानी संसार, अंतरिक्ष यानी धरती और आकाश के बीच का की जो खुली जगह होती है, यानी जिसे हम आकाश, सस्मित यानी मुस्कुराता हुआ, वंदन यानी मुख, जगत का स्वामी अर्थात संसार को चलाने वाला। अब यहाँ पर देखिए, रात्रि का समय है और आकाश गंगा के सौंदर्य को उद्घाटित करते हुए कवि कह रहा है, जब गंभीरतम अर्धनिशा में जग को ढक लेता है, यानी जब आधी रात हो जाती है और चारों ओर घनघोर अंधेरा छा जाता है, ऐसे में जो सारा संसार है उस अंधेरे से ढक जाता है। तब यह अंधेरा अंतरिक्ष की छत पर तारों को छिटका देता है, यानी तब यह अंधेरा आकाश की छत पर जगमग करते तारों को छिटका देता है, अर्थात बिखेर देता है। कहने का मतलब कि आकाश में तारे सज जाते हैं। सस्मित वंदन जगत का स्वामी मृदु गति से आता है। तब यह जगत का स्वामी अर्थात सूर्य मुस्कुराते हुए धीरे धीरे आता है और इस आकाश गंगा के किनारे अर्थात उसकी ओट में खड़ा हो जाता है। तट पर खड़ा गगन गंगा के मधुर गीत गाता है और वह इस आकाश गंगा के सौंदर्य को देखकर मनमोहक गीत गाता है। कहने का ये मतलब है कि रात में सूर्य छिप छिप कर आकाश गंगा के सौंदर्य को निहारता है, उसे देखता है। आगे देखिए, उससे ही विमुग्ध हो नभ में चंद्र विहस देता है, वृक्ष विविध पत्तों पुष्पों से तन को सज लेता है, पक्षी हर्ष संभाल न सकते मुग्ध चहक उठते हैं, फूल सांस लेकर सुख की सानंद महक उठते हैं। विमुग्ध मतलब होता है प्रसन्न यानी रीझ कर, नभ यानी आकाश, विहस देना यानी हंस देना, पुष्पों यानी फूलों, तन यानी शरीर, हर्ष यानी प्रसन्नता, मुग्ध यानी प्रसन्न, सानंद मतलब आनंद सहित। अब यहाँ पर कवि बता रहा है कि प्रकृति में प्रकृति में चल रही प्रेम लीला किस तरह से है, यानी उसके आनंद को प्रकट करते हुए कह रहा है कि विमुग्ध उससे ही विमुग्ध हो नभ में चंद्र विहस देता है, यानी रात के समय में आकाश गंगा के जगमग सौंदर्य को देखकर आकाश में ठहरा जो चंद्रमा है वह भी प्रसन्न होता हो उठता है, तब वह हंसकर खिलखिला उठता है। आशय यह है, यानी कहने का मतलब यह है कि चंद्रमा का खिलना भी यानी प्रकृति की प्रेम लीला से मुग्ध होना है। यानी पहले पैराग्राफ में देखा आपने कि जो सूर्य है वो ओट में खड़े होकर यानी किनारे पे खड़े होकर आकाश गंगा की सुंदरता को निभा निहारता है। उसी तरह से कहा गया कि रात्रि के समय में जो चंद्रमा है वह भी प्रसन्न होता है उसकी सौंदर्यता को देख करके, उसकी सुंदरता को देख करके और खिलखिलाकर हंस उठता है। ऐसा लगता है जैसे चंद्रमा का खिलना भी प्रकृति की प्रेम लीला से युक्त हो। अब आगे देखिए, वृक्ष विविध पत्तों पुष्पों से तन को सज लेता है। यहाँ तक कि जो इस प्रेम लीला है, यानी ये जो प्रेम लीला है प्रकृति की, इसे देख करके जो विविध यानी विभिन्न प्रकार के वृक्ष हैं, तरह तरह के पत्तों और फूलों से अपने तन को सजा कर खड़े हो जाते हैं।
पक्षी हर्ष संभाल न सकते, मुग्ध चहक उठते हैं। पक्षीगण भी अपनी खुशी संभाल नहीं पाते और वे मुग्ध होकर यानी मोहित होकर चहक उठते हैं। फूल सांस लेकर सुख का सुख की सानंद महक उठते हैं। और फूल क्या करते हैं? फूल भी सुख की सांस लेते हैं और आनंद पूर्वक महक उठते हैं। यानी कहने का मतलब चारों ओर प्रकृति जो है अपनी सुंदरता को बिखेर देती है और उसकी सुंदरता पर फल, फूल, वृक्ष, चंद्रमा, सूर्य इत्यादि सभी मोहित हो जाते हैं। अब आगे देखिए, वन उपवन गिरी सानु कुंज में मेघ बरस पड़ते हैं, मेरा आत्म प्रलय होता है, नयन नीर झड़ते हैं। पढ़ो लहर तट तृण तरु गिरी नभ किरण जलद पर प्यारी, लिखी हुई है यह मधुर कहानी विश्व मनोहर हारी। आगे देखिए, वन उपवन यानी बाग, उपवन यानी बाग उद्यान, गिरी माने पहाड़, सानु माने होता है सतह, कुंज यानी वनस्पतियों का झुरमुट, आत्म प्रलय यानी मन का फूट पड़ना यानी भाव विभोर होकर के आंसुओं का बहना, नयन यानी आँख, नीर झड़ना यानी आंसू निकलना, तट माने किनारा, तृण माने घास या तिनका, तरु यानी वृक्ष, नभ माने आकाश, जलद यानी बादल, विश्व मनो विमोहन हारी यानी संसार को मुग्ध करने वाली। अब यहाँ पर कवि प्रकृति की लीला को प्रेम लीला मानता है और इसी से रोमांचित होकर वह लिख रहा है कि वन उपवन गिरी सानु कुंज में मेघ बरस पड़ते हैं, यानी प्रकृति में चल रही प्रेम लीला को देखकर मेघों से रहा नहीं जाता, वे भी प्रसन्नता प्रकट करने के लिए वनों, उपवनों, पहाड़ों, कुंजों और कुंज यानी कि वनस्पतियों का जो झुरमुट है समुद्र तल पर बरस बरस पड़ते हैं। स्वयं प्रथ जो पथिक है वह भी भाव विभल होता है, उसके नेत्रों से अश्रुधारा झरने लगती है। लाइन लिखिए ना, मेरा आत्म प्रलय होता है, नयन नीर झड़ते हैं, यानी उधर बादल बरसते हैं और इधर जो है जो कवि है वह भी भाव विभोर हो जाता है और उसकी भी आंखों से आंसू बहने लगते हैं। आगे देखिए, पढ़ो लहर तट तृण तरु गिरी नभ किरण जलद पर प्यारी। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि हे प्रिय, प्रकृति में चारों ओर एक मधुर प्रेम कहानी चल रही है। इसे समुद्र की लहरों में, समुद्र के तट पर, हरे भरे तिनकों में, पहाड़ों पर सज धज कर खड़े वृक्षों में, वृक्ष वर्षा से भीगते पहाड़ों में, तारों से ढके आकाश में, सूर्य की उज्जवल किरणों में बसते बरसते हुए बादलों में पढ़ो, देखो और अनुभव करो। लिखी हुई है यह मधुर कहानी विश्व विमोहनहारी। यह प्रेम कहानी सारे संसार को मोहित किए हुए है, इसलिए तुम इस प्रेम कहानी को पढ़ो, समझो और उसके, उसको महसूस करो। आगे देखिए, कैसी मधुर मनोहर उज्जवल है यह प्रेम कहानी। जी में है अक्षर बन इसके बनो विश्व की बानी। स्थिर पवित्र आनंद प्रवाहित सदा शांति सुख कर है। अहाँ प्रेम का राज्य परम सुंदर अतिशय सुंदर है। मनोहर यानी मनोरम, उज्जवल यानी उजली, जी यानी दिल या हृदय, बानी यानी वाणी, स्थिर यानी ठहरा हुआ, आनंद प्रवाहित यानी आनंद में बहने वाली धारा, सुख कर यानी सुखदाई, परम यानी अत्यधिक, अतिशय यानी बहुत अधिक। अब यहाँ पर पथिक प्रकृति में चल रही प्रेम लीला में स्वयं को लीन करने की इच्छा प्रकट करते हुए कहता है कि मुझे सूरज और समुद्र की यह प्रेम कहानी बहुत मधुर, मनोरम और उज्जवल प्रतीत हो रही है। ये लाइन लिखी है ना, कैसी मधुर मनोहर उज्जवल है यह प्रेम कहानी कि मुझे ये जो सूरज की, समुद्र की ये जो प्रेम कहानी है बड़ी ही सुंदर, बड़ी ही मनोरम और बड़ी ही उज्जवल प्रतीत हो रही है। जी में है अक्षर बन इसके बनो विश्व की बानी। इसे देखकर मेरा मन करता है कि मैं इसे शब्दों में व्यक्त करूँ, यानी इस प्रेम कहानी का मैं अक्षर बन जाऊँ, अर्थात अक्षरों के रूप में इस कहानी का हिस्सा बनूं और इसे व्यक्त करूँ। और मेरी इस प्रेम पूर्ण यानी प्रेम से भरी वाणी को पूरा संसार सुने। स्थिर पवित्र आनंद प्रवाही सदा शांति सुखकर है। प्रकृति में सदा एक पवित्र, आनंदमयी और सुखकारी शांति छाई रहती है। अहाँ प्रेम का राज्य परम सुंदर अति सुंदर है। यहाँ प्रेम का ही राज्य छाया प्रतीत होता है, यानी चारों ओर प्रेम ही फैला हुआ दिखाई देता है। वाह, प्रेम का यह राज्य कितना सुंदर है है और कितना ही सुखकारी है। तो इस तरह से हमने देखा कि संस्कृत निष्ठ शब्दावली का प्रयोग करके, अनुप्रास और मानवीय कलर अलंकारों का प्रयोग करके राम नरेश त्रिपाठी जी ने अपनी इस कविता में प्रकृति के प्रति अपने अन्य प्रेम को प्रकट किया है और हमारे सामने शब्दों की माला में पिरोकर उसे प्रस्तुत कर दिया है। तो आशा करती हूँ आपको यह अर्थ समझ में आ गया होगा। अब आप इसे घर पर पढ़ेंगे और दोहराएंगे। धन्यवाद।